Hello and welcome to my channel. इस वीडियो में हम बात करेंगे कि rainfall के Areal extent को कैसे मेजर कर सकते हैं, कि कितनी दूर तक rainfall हो रही है, कितना एरिया rainfall cover कर रही है, इसको कैसे मेजर कर सकते हैं। इससे पहले के लेक्चर्स में हमने डिस्कस किया कि rainfall की डेप्थ को हम कैसे मेजर कर सकते हैं, rain gauge के ज़रिए मेजर करते हैं और उससे हम recording rain gauge से हमें rainfall intensity, rainfall duration, total rainfall depth और rainfall किस तरीके से हुई, कब जो है बढ़ गई, कब जो है rainfall रुकी है, ये सारी चीज़ें हम मेजर कर सकते थे। लेकिन इस इंस्ट्रूमेंट के ज़रिए, rain gauge के ज़रिए हम ये नहीं मालूम कर सकते कि पूरा एरिया अगर एक ये है और यहाँ पे rain gauge लोकेटेड है तो हमें इससे ये नहीं मालूम होगा कि कितनी दूर तक rainfall हो रही है। तो ये rainfall कितने दूर तक हो रही है, कितना Areal extent है इस rainfall का, इसको मेजर करने के लिए हमें रडार की ज़रूरत पड़ती है। तो rainfall के Areal extent को मेजर करने के लिए जो रडार हम यूज़ करते हैं उनको कहते हैं मेट्रोलॉजिकल रडार्स। तो ये रडार्स जो होते हैं इनकी टिपिकल वेवलेंथ 5 टू 10 सेंटीमीटर की होती है और इनके अंदर एक एमीटर और ट्रांसमीटर लगा होता है। इनसे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस या पल्सेस जो हैं, कंटिन्यूस पल्सेस जो है वो निकलती हैं और जब ये जाके किसी रेन ड्रॉप से टकराएंगी या वाटर से, वाटर ड्रॉपलेट से टकराएंगी तो फिर ये रिफ्लेक्ट होती हैं वापस। ये इकोज़ होती हैं, ये इको रिसीव करता है ये। अब इस इको, ये इको कितनी पावर से आ रही है उसी के हिसाब से हम rainfall की इंटेंसिटी को डिसाइड कर सकते हैं। तो अगर किसी इलाके में rainfall हो रही है तो और हैवी इंटेंसिटी के साथ हो रही है तो इसकी इको की पावर ज़्यादा होगी, और अगर rainfall नहीं हो रही है तो ये रिफ्लेक्ट होके नहीं आएगा। और अगर बहुत ही लाइट rainfall है, बहुत कम इंटेंसिटी के साथ हो रही है rainfall, तो ये बहुत, इसकी पावर जो इको की पावर होगी वो बहुत कम होगी। तो ये इको की जो पावर होती है, इको पावर रडार की इको पावर को हम पी से रिप्रेजेंट करते हैं, पी आर, और ये प्रोपोर्शनल होती है C Z C Z upon R square की। आर जो है डिस्टेंस है किसी वॉल्यूम का जिसको हम टारगेट बना रहे हैं, और सी जेड जो है ये इको फैक्टर है, इको फैक्टर है। और ये जो इको फैक्टर है जेड, ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है rainfall की इंटेंसिटी के। ये आई क्या है, rainfall intensity.
in M M per hour. तो ये ए और बी जो ये कांस्टेंट हैं, ये हर रडार के लिए आपको कैलिब्रेट करके निकालने पड़ेंगे। कैलिब्रेट करने के लिए आप जो है यहाँ पे एक recording rain gauge लगाएंगे और recording rain gauge से आपको recording rain gauge के ज़रिए आपको आई यानी rainfall इंटेंसिटी मालूम होती रहेगी और जेड को आप इको फैक्टर को मेजर करेंगे उसके लिए, और फिर ये जेड और आई के बीच में एक प्लॉट तैयार करेंगे। जेड जो है वाई एक्सिस पे होगा और आई जो है एक्स एक्सिस पे होगा, और इसका स्लोप और जो कांस्टेंट वैल्यू मिलेगी, इंटरसेप्ट जो मिलेगा, उससे हम ए और बी दोनों को मालूम कर सकते हैं। एक बार इसको हमने कैलिब्रेट कर लिया तो ए और बी की वैल्यू हमें मालूम हो जाएगी। तो हम इस एक्सप्रेशन को, जो पहला एक्सप्रेशन है इको पावर का, इसको इस तरीके से लिख सकते हैं कि P is P is equal to C into A की power I B upon R square. तो इससे क्या मालूम हुआ कि पी आर जो है, इको पावर जो है, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है इंटेंसिटी के। अगर rainfall की इंटेंसिटी ज़्यादा होगी तो यहाँ पे जो रडार में इको पावर होगी जो रिकॉर्ड हो रही है वो ज़्यादा होगी, और अगर ये इंटेंसिटी बहुत कम है या rainfall बिल्कुल जो है नहीं हो रही है, ये ज़ीरो है, तो ये भी ज़ीरो हो जाएगी वैल्यू। तो इस तरीके से हमें मालूम हो सकता है कि कितने इलाके तक, कितनी दूर तक जो है rainfall की इंटेंसिटी, rainfall हो रही है। और इसके अंदर रडार के अंदर इस तरीके का अरेंजमेंट होता है कि डिफरेंट इंटेंसिटीज़ के लिए डिफरेंट कलर्स शो होते हैं। रडार की जो इलेक्ट्रॉनिक आउटपुट है उसके अंदर डिफरेंट इंटेंसिटीज़ के लिए डिफरेंट कलर्स शो अप होते हैं। तो उससे हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये rainfall जो है कितनी दूर तक हो रही है और किस इंटेंसिटी के साथ हो रही है। जो लेटेस्ट डेवलपमेंट है वो डॉपलर रडार्स हैं। इसके अंदर ये भी फैसिलिटी है कि वेलोसिटी डिस्ट्रीब्यूशन rainfall का और किस तरीके से ये रेन पार्टिकल्स में वेलोसिटी बढ़ रही है, घट रही है, वो सारी चीज़ें भी मेजर हो सकती हैं। Thank you for watching our video. Please subscribe to the channel. In the next video we will discuss about the rain gauge density.